धौला कुआं से एयरपोर्ट तक तेईस जेट फाउंटेन बढ़ाएंगे खूबसूरती, एक महीने में पूरा होगाप्नई दिल्ली जी-20 सम्मेलन के लिए धौला कुआं से लेकर एयरपोर्ट तक रोड का सौंदर्यीकरण किया जाएगा। पूरे स्ट्रेच में तेईस जेट फाउंटेन लगाए जाएंगे। धौला कुआं में दो बड़े जेट फाउंटेन लगाए जाएंगे। इसके अलावा रोड के दोनों तरफ हरियाली भी विकसित की गई है। ये काम अगले एक महीने में पूरा हो जाएगा। पीडब्ल्यूडी अफसरों के अनुसार इस साल मार्च में जी-20 की पहली बैठक दिल्ली में होने वाली है। विदेशों से आने वाले मेहमान इसी रास्ते से नई दिल्ली एरिया में जाएंगे, जिसके लिए एयरपोर्ट से लेकर धौला कुआं तक रोड के दोनों तरफ सौंदर्यीकरण किया जा रहा है। एला बटर रोड पर पेड़ पौधे भी लगाए। विदेशी मेहमान इसी रास्ते से नई दिल्ली एरिया में जाएंगे के पास ही दो बड़े जेट फाउंटेन लगाए जाएंगे। जेट फाउंटेन के चारों तरफ रंग बिरंगी लाइटें लगी होंगी ताकि फव्वारे भी सतरंगी दिखें। एयरपोर्ट से धौला कुआं तक अलग अलग जगहों पर तेईस छोटे जेट फाउंटेन लगाए जाएंगे। फाउंटेन लगाने के लिए पीडब्ल्यूडी ने जगह भी चिन्हित कर लिए हैं। धौला कुआं से आगे सरदार पटेल मार्ग पर सौंदर्यीकरण का काम नई दिल्ली म्यूनिसिपल काउंसिल एनडीएमसी को करना है। एनडीएमसी इस एरिया में जगह जगह फूलों का फाउंटेन बना रही है। फूलों का फाउंटेन बनाने के लिए स्टील स्ट्रक्चर तैयार किया गया है, जिस पर फूलों को सजाकर फाउंटेन की तरह बनाया जाएगा। इसके अलावा त्रिकोण बनाने के लिए भी स्टील स्ट्रक्चर तैयार कराए गए हैं। अफसरों इन गमलों को लाल रंग से रंगकर उनमें धौला कुआं के पास मेट्रो के नीचे एक छोटे से हिस्से को ग्रीन जोन के रूप में का इस्तेमाल किसी भी जगह फाउंटेन बनाने रोड के पास लॉयन और फाउंटेन बनाए गए हैं। इसके आगे एपीएस कॉलोनी के पास रोड के एक तरफ पाम ट्री लगाए गए हैं। सेंट्रल स्कूल बस स्टॉप से आगे रोड के एक साइड में बड़े बड़े गमले लगाए जा रहे हैं। बड़े सजावटी फूल लगाए जाएंगे। डेवलप किया जा रहा है। धौला कुआं का कहना है कि इस तरह के स्टील स्ट्रक्चर के लिए किया जा सकता है।